Hello, very good morning dear students. तो Chemical Bonding में मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी और हाइब्रिडाइजेशन करने के बाद हम जो नेक्स्ट टॉपिक आज पढ़ने जा रहे हैं that is Resonance. Resonance में क्या होता है कि कई बार क्या होता है कि एक अकेला लुईस स्ट्रक्चर जो है मॉलिक्यूल की सारी प्रॉपर्टीज को एक्सप्लेन नहीं कर पाता। तो इसका मतलब कि अगर एक अकेला स्ट्रक्चर मॉलिक्यूल की सारी प्रॉपर्टीज को नहीं एक्सप्लेन कर पाता तो मॉलिक्यूल के बहुत सारे स्ट्रक्चर होंगे, पर कोई भी स्ट्रक्चर सारी प्रॉपर्टीज को एक्सप्लेन नहीं करेगा। तो ऐसे स्ट्रक्चर्स को हम रेजोनेटिंग या कैनोनिकल स्ट्रक्चर कहते हैं। और जो एक्चुअल स्ट्रक्चर है वो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स के बीच में कहीं लाए करता है और इसको, इस स्ट्रक्चर को Resonance हाइब्रिड कहते हैं और पूरे प्रोसेस को Resonance कहते हैं। मैं रिपीट करता हूं, कई बार एक अकेला लुईस स्ट्रक्चर मॉलिक्यूल की, अ, सारी प्रॉपर्टीज को एक्सप्लेन नहीं करता, तो ऐसे, अ, मॉलिक्यूल के बहुत सारे स्ट्रक्चर्स होते हैं, पर कोई भी एक अकेला स्ट्रक्चर मॉलिक्यूल की सारी प्रॉपर्टीज को एक्सप्लेन नहीं करता, तो हम उसके बहुत सारे स्ट्रक्चर ड्रॉ करते हैं। ये जो बहुत सारे स्ट्रक्चर ड्रॉ करते हैं इनको रेजोनेटिंग या कैनोनिकल स्ट्रक्चर कहते हैं, और एक्चुअल स्ट्रक्चर इन कैनोनिकल स्ट्रक्चर के बीच में कहीं लाई करता है और उसको Resonance हाइब्रिड कहते हैं और पूरे प्रोसेस को Resonance कहते हैं। यहाँ पे हमने ओजोन का जो है रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ड्रॉ करा हुआ है। तो ये ओजोन में, अ, दिखाया हुआ है कि एक, अ, ओजोन का रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है। हाँ, Resonance के साइन को डबल हेडेड एरो के साथ शो करना है, मतलब ये दो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हैं, अ, ओजोन के, तो इनके बीच में ये जो साइन है ये Resonance को रिप्रेजेंट करता है कि Resonance हो रही है। तो पहले स्ट्रक्चर में दिखाया हुआ है कि ओजोन में जो डबल बॉन्ड है वो, अ, इस तरफ है, तो पॉसिबिलिटी है कि वो इस तरफ भी हो सकता है। ये नहीं कि वो शिफ्ट करके इधर चला गया, पॉसिबिलिटी है कि ये इधर भी हो सकता है। अगर हम ये वाला स्ट्रक्चर कंसिडर करते हैं तो ऑक्सीजन, डबल बॉन्ड ऑक्सीजन की जो बॉन्ड लेंथ है वो कम होती है और सिंगल बॉन्ड की जो है वो ज़्यादा होती है, तो दो डिफरेंट बॉन्ड लेंथ्स हमें ओजोन के बीच में नज़र आनी चाहिए थी। लेकिन, अ, जब ओजोन को की बॉन्ड लेंथ को फाइंड आउट किया गया तो फाइंड आउट किया गया कि दोनों तरफ जो बॉन्ड लेंथ है 128 पिकोमीटर है। इसका मतलब कि double bond character, double bond नहीं, डबल बॉन्ड करेक्टर इस तरफ भी है और डबल बॉन्ड करेक्टर इस तरफ भी है। इसी वजह से जो दोनों बॉन्ड लेंथ्स हैं वो 128 पिकोमीटर हैं। अगर मैं ये मान के चलूं कि इधर डबल बॉन्ड है उधर सिंगल बॉन्ड है, तो इसकी बॉन्ड लेंथ डिफरेंट होनी चाहिए, इसकी डिफरेंट होनी चाहिए, पर दोनों बॉन्ड लेंथ जो है वो सेम आ रही हैं।
तो दोनों बॉन्ड लेंथ जो सेम आ रही है वो उसका एक्चुअल स्ट्रक्चर है ओजोन का, वो इन दोनों के बीच में कहीं लाई करता है, इसे Resonance हाइब्रिड कहते हैं। ठीक है, तो ये रिप्रेजेंटेशन क्या इंडिकेट करती हैं कि there is one stable hybrid form जो कि Resonance हाइब्रिड है। हाइब्रिड फॉर्म जो है वो सिमेट्रिकल है। अच्छा, तो जो हाइब्रिड फॉर्म है वो सिमेट्रिकल है। जो ऑक्सीजन ऑक्सीजन बॉन्ड है दोनों तरफ उनकी बॉन्ड लेंथ सेम है 128 पिकोमीटर, और जो हाइब्रिड फॉर्म है आ, उसका जो इलेक्ट्रॉनिक अरेंजमेंट है वो इन दोनों रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स के बीच में होना चाहिए। तो मैं आपको फिर से बता दूँ, ये जो दो हैं रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हैं या कैनोनिकल स्ट्रक्चर हैं, ये इमेजिनरी हैं, ये हाइपोथेटिकल हैं। एक्चुअल स्ट्रक्चर जो है वो इन दोनों के बीच में लाई करता है, उसको Resonance हाइब्रिड से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। Resonance हाइब्रिड इन दोनों के बीच में कहीं लाई करता है, Resonance हाइब्रिड का इलेक्ट्रॉनिक स्ट्रक्चर इन दोनों के बीच में कहीं लाई करता है। तो ये जो फिनोमिना है Resonance का हमारे माइंड में क्यों आया कि Resonance हमें, मतलब ये सबके लिए नहीं, जिनके लिए होता है, जिन स्ट्रक्चर्स के लिए Resonance होता है, जहाँ पे मॉलिक्यूल का एक स्ट्रक्चर सारी प्रॉपर्टीज को एक्सप्लेन नहीं कर पाता, सिर्फ वहीं पे Resonance शो की जाती है। नॉर्मली जहाँ पे डबल बॉन्ड होते हैं, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होते हैं, वहाँ पे Resonance होने के चांसेस जो है बहुत होते हैं। तो जैसे हमने Resonance के बारे में क्यों सोचा, हमने Resonance के बारे में इसलिए सोचा कि जैसे ओजोन ही है तो इसकी ऑक्सीजन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन की बॉन्ड लेंथ और single bond oxygen oxygen single bond की लेंथ जो है वो डिफरेंट होनी चाहिए थी। पर जब ओजोन के स्ट्रक्चर को एक्सपेरिमेंटली उसकी बॉन्ड लेंथ को फाइंड आउट किया गया, वो दोनों बॉन्ड लेंथ दोनों तरफ जो थी वो सेम आ रही थी, सेम आ रही थी, तो इसका मतलब ये भी जो है एक्चुअल स्ट्रक्चर नहीं है, स्ट्रक्चर वन, स्ट्रक्चर टू भी एक्चुअल स्ट्रक्चर नहीं है, एक्चुअल स्ट्रक्चर इनके बीच में कहीं लाई करता है। तो इसीलिए हम Resonance का स्ट्रक्चर जो है या रेजोनेटिंग Resonance का जो फिनोमिना है वो स्टडी करते हैं। ठीक है बेटा, यहाँ तक क्लियर है? रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर को लिखने के लिए या ड्रॉ करने के लिए कौन से रूल हैं? कॉन्ट्रीब्यूटिंग स्ट्रक्चर, कॉन्ट्रीब्यूटिंग स्ट्रक्चर मतलब जो कैनोनिकल या रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है उनमें एटम की पोजीशन को नहीं कहीं भी कभी बदलना, ये नहीं कि एटम को चेंज कर देना अपनी जगह से, सिर्फ इलेक्ट्रॉन की पोजीशन जो है वो चेंज होगी और जो total number of unpaired electron है वो सेम ही रहेंगे। आप जैसे ये एग्जांपल ले लो, इसमें तो चलो तीनों ओजोन ही हैं, पर इलेक्ट्रॉन का नंबर ले लो, दो, चार, छः, आठ, दस, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन दस हैं तो इसमें भी दस हैं, ठीक है। तो जो एटम है ना तो वो अपनी पोजीशन को चेंज करेगा, और जो टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, वो भी जो है वो सेम रहेंगे। कॉन्ट्रीब्यूटिंग स्ट्रक्चर में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन का नंबर सेम होना चाहिए, मतलब रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स में जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है वो सेम होना चाहिए और उनकी एनर्जी भी नियरली सेम होनी चाहिए। नेगेटिव चार्ज जो है वो इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम पे होना चाहिए और पॉजिटिव चार्ज जो है वो इलेक्ट्रो पॉजिटिव एटम पे होना चाहिए। Let us assume ये हाइड्रोजन फ्लोराइड है, इसमें हाइड्रोजन फ्लोरीन ने अपना एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर किया है, ये न्यूट्रल है, ये सबसे ज़्यादा स्टेबल है। लेकिन अगर हम अज्यूम करते हैं कि ये दोनों इलेक्ट्रॉन या फ्लोरीन ने अपने इलेक्ट्रॉन के साथ साथ हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन को भी अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लिया है, तो फ्लोरीन के ऊपर नेगेटिव चार्ज आ गया, हाइड्रोजन पे पॉजिटिव, तो इनमें सेपरेशन ऑफ चार्जेस हो गया। ये लेस स्टेबल है, पर फिर भी इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम पे यानी फ्लोरीन पे नेगेटिव चार्ज है और हाइड्रोजन पे पॉजिटिव चार्ज है। लेकिन अगर आप उसे उल्टा कर दें कि हाइड्रोजन की तरफ दो इलेक्ट्रॉन दिखा दें और इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज और फ्लोरीन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज, तो ये जो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है ये कंसिडर नहीं किया जाएगा, ये लीस्ट स्टेबल है। इस स्ट्रक्चर को रिजेक्ट कर दिया क्योंकि इसमें इलेक्ट्रोनेगेटिव फ्लोरीन पे पॉजिटिव चार्ज है और इलेक्ट्रोपॉजिटिव हाइड्रोजन पे नेगेटिव चार्ज है, तो जो चार्जेस हैं वो ऑपोजिट दिखा दिए गए हैं जो कि पॉसिबल नहीं है। पांचवी कंडीशन है, जब भी आप रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर को लिखते हो सिमिलर चार्जेस जो हैं वो एडजेसेंट एटम पे नहीं होने चाहिए। अगर एडजेसेंट एटम पे है तो उसको रिजेक्ट कर दिया। जैसे यहाँ पे N2O के तीन स्ट्रक्चर दिए गए हैं, पर जो लास्ट स्ट्रक्चर है उसके नीचे मैंने लिखा है इनकरेक्ट है, क्योंकि नाइट्रोजन पे भी पॉजिटिव चार्ज है, ऑक्सीजन पे भी पॉजिटिव चार्ज है। तो मैंने यही कहा कि फिफ्थ रूल के अकॉर्डिंगली कि दो सिमिलर एटम के ऊपर दो सॉरी दो कोई भी एटम हो एडजेसेंट हो, उनके ऊपर दो सिमिलर चार्जेस जो हैं वो नहीं होने चाहिए। अगर दो दो एडजेसेंट एटम पे सिमिलर चार्जेस हैं, जैसे इस पे भी वन पॉजिटिव है वन पॉजिटिव है, तो ये स्ट्रक्चर जो है इनकरेक्ट है। ऐसे स्ट्रक्चर जो है वो ड्रॉ नहीं किए जा सकते। क्वेश्चन में क्या पूछ सकते हैं, जैसे वो पूछ सकते हैं कि which of the following resonating structure is not correct, तो उसमें ये ऑप्शन दिया होगा। तो आपने देखना है कि अगर दो एडजेसेंट एटम पे अगर दो दोनों पे एक जैसा चार्ज आ गया, चाहे वो पॉजिटिव हो चाहे वो नेगेटिव हो, तो इनकरेक्ट हो गया। जैसे ये है, अगर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम पे पॉजिटिव और इलेक्ट्रोपॉजिटिव एटम पे नेगेटिव चार्ज आ गया तो वो भी जो है वो क्या होगा, इनकरेक्ट होगा। I am sure कि यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा।
तो ये रूल्स जो हैं इसके एमसीक्यूज कभी-कभी पूछ लेते हैं। अब हम पढ़ेंगे कुछ एग्जाम्पल्स रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स की, कुछ मॉलिक्यूल्स की, ठीक है। सबसे पहली एग्जाम्पल जो हम आ, कुछ रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में पढ़ेंगे वो कार्बोनेट आयन की है। आ, आपने हाइब्रिडाइजेशन किया हुआ है, वहाँ पे आपने एनायन के स्ट्रक्चर के ऊपर एक पूरा लेक्चर पढ़ा था कटाइन और एनायन के ऊपर। तो ये कार्बोनेट का स्ट्रक्चर है। Carbonate C O three two negative होता है, तो ये दो ऑक्सीजन है जिन पे नेगेटिव चार्ज है। मैंने बताया था कि जो ऑक्सीजन सेंटर एटम के साथ न्यूट्रली अटैच, जो ऑक्सीजन न्यूट्रल होता है और सेंट्रल एटम के साथ अटैच होता है उसके साथ डबल बॉन्ड होता है। तो ये डबल बॉन्ड दिखा दिया यहाँ पे, अगले रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में दिखा दिया कि मे बी यहाँ पे भी हो सकता है, अगले रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में दिखा दिया मे बी यहाँ पे भी हो सकता है। हम ऐसा क्यों कर रहे हैं? क्योंकि कार्बोनेट आयन में एक डबल बॉन्ड है और दो सिंगल बॉन्ड है, तो इसमें दो तरह की बॉन्ड लेंथ आनी चाहिए, एक डबल बॉन्ड की और एक सिंगल बॉन्ड की। पर जब कार्बोनेट के स्ट्रक्चर को एक्चुअली ऑब्जर्व करा गया तो वहाँ पे देखा गया कि तीनों सीओ बॉन्ड की जो बॉन्ड लेंथ है वो आइडेंटिकल है। इसका मतलब कि डबल बॉन्ड करेक्टर यहाँ पे भी है, डबल बॉन्ड करेक्टर यहाँ पे भी है, डबल बॉन्ड करेक्टर यहाँ पे भी है, और जो रेजोनेंस हाइब्रिड स्ट्रक्चर है वो इनके बीच में कहीं लाई करता है। ठीक है, अब आपको फेयरली गुड आइडिया हो गया होगा कि रेजोनेंस हम किन मॉलिक्यूल्स के लिए या आयंस के लिए करते हैं जहाँ पे डबल बॉन्ड होते हैं या लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होते हैं या दोनों प्रेजेंट होते हैं। तो इसमें मल्टीपल बॉन्ड भी है और लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी है, तो इसलिए अच्छा ऑक्टेट सबका कंप्लीट है। जो single bonded oxygen negatively charge होगा ना, उस ऑक्सीजन पे सिक्स इलेक्ट्रॉन बना देना। सिक्स प्लस टू एट हो गए, six plus two eight, six plus two eight. और ये ऑक्सीजन डबल बॉन्डेड है। डबल बॉन्डेड कब बनाना है? जब आपका ऑक्सीजन, आप एक ऑक्सीजन को न्यूट्रल लेते हैं, डबल बॉन्डेडली सेंट्रल एटम से अटैच करते हैं, तो उस ऑक्सीजन के ऊपर टू लोन पेयर होते हैं, यानी चार इलेक्ट्रॉन होते हैं। ठीक है, तो इसका भी ऑक्टेट कंप्लीट है। तो एक्चुअल स्ट्रक्चर Resonance हाइब्रिड इनके बीच में लाई करता है। सल्फर ट्राइऑक्साइड के लिए भी ऐसे ही है, बस इसमें यह है कि डेटिव बॉन्ड दिखा दिया है सल्फर ट्राइऑक्साइड में, ये डेटिव बॉन्ड है, डेटिव बॉन्ड है। तो इसमें कोई नेगेटिव चार्ज तो नहीं है सल्फर ट्राइऑक्साइड में, लेकिन लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी है और डबल बॉन्डेड भी है। और जो ऑक्सीजन न्यूट्रल आप दिखाओगे उसको डबल बॉन्ड से दिखा देना। अब सोचो कि यहाँ पे हमने नेगेटिव चार्ज या यहाँ पे नेगेटिव चार्ज नहीं डाला, क्योंकि यहाँ पे हमने क्या कर दिया, कोऑर्डिनेट बॉन्ड दिखा दिया है, क्योंकि सल्फर ट्राइऑक्साइड में SO3 इसका मॉलिक्यूलर फार्मूला है, इसके ऊपर कोई भी पॉजिटिव या नेगेटिव चार्ज नहीं है, तो हमने यहाँ पे कोऑर्डिनेट बॉन्ड दिखा दिया। कोऑर्डिनेट बॉन्ड में सल्फर अपने दो इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है ऑक्सीजन को, ताकि इनके बीच में कौन सा बॉन्ड बन सके, कोऑर्डिनेट बॉन्ड बन सके। तो इसमें भी डबल बॉन्ड यहाँ पे दिखाया गया, फिर यहाँ पे दिखाया गया, फिर यहाँ पे दिखाया गया। मतलब डबल बॉन्ड अपनी पोजीशन को चेंज नहीं कर रहा। मतलब हम, मैं ये बताना चाहता हूँ कि डबल बॉन्ड करेक्टर यहाँ भी हो सकता है, यहाँ भी हो सकता है, यहाँ भी हो सकता है। सेम स्ट्रक्चर नाइट्रेट आयन का है। कार्बन डाइऑक्साइड में हम मोस्ट पॉपुलरली ये न्यूट्रल स्ट्रक्चर लिखते हैं। जब हमें एग्जैक्टली Resonance हाइब्रिड का नहीं पता होता तो हम जो न्यूट्रल रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर होता है उसी के साथ इसको रिप्रेजेंट करते हैं। तो carbon double bond oxygen, carbon double bond oxygen, हमने हाइब्रिडाइजेशन में कार्बन डाइऑक्साइड का स्ट्रक्चर पढ़ा हुआ है। तो ऑक्सीजन चूँकि सेंट्रल एटम के साथ जो अटैच है न्यूट्रल है, तो डबल बॉन्डेड अटैच होगी, लीनियर स्ट्रक्चर होता है। तो ऑक्सीजन का ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए दो और दो चार इलेक्ट्रॉन और चार ये डबल बॉन्ड में हो गए आठ। हालाँकि मुझे यहाँ पे मॉलिक्यूल का स्ट्रक्चर नहीं डिस्कस करना है, Resonance डिस्कस करनी है। तो let us assume के यहाँ पे डबल बॉन्ड की बजाय ट्रिपल बॉन्ड है। अगर यहाँ पे डबल बॉन्ड की बजाय ट्रिपल बॉन्ड होता है तो फिर यहाँ पे सिंगल बॉन्ड होना चाहिए। मतलब टोटल जो बॉन्ड्स हैं और टोटल जो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है उनका नंबर सेम होना चाहिए। तो अगर ये पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन इधर शिफ्ट कर गया तो यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड हो गया, तो इस ऑक्सीजन पे कौन सा चार्ज आ गया, पॉजिटिव। ये वाला बॉन्ड अगर इस ऑक्सीजन पे शिफ्ट कर गया तो इस ऑक्सीजन पे क्या आ गया, नेगेटिव चार्ज, और चार की बजाय यहाँ पे कितने इलेक्ट्रॉन हो गए, छः। इस स्ट्रक्चर को रिवर्स भी कर सकते हो, रिवर्स कर दिया तो रिवर्स कर दिया मतलब कि जैसे इस ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज था, अब इस ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज दिखा दिया। तो क्या प्रॉब्लम है, हम क्यों मतलब ये कार्बन डाइऑक्साइड का Resonance जो है वो दिखाना चाहते हैं। असल में कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में जो डबल बॉन्ड होता है उसकी बॉन्ड लेंथ होती है 121 पिकोमीटर, पर कार्बन डाइऑक्साइड में ये बॉन्ड लेंथ 121 नहीं है, ये 115 पिकोमीटर है, जो कि 121 से कम है, और कार्बन ट्रिपल बॉन्ड कार्बन में होती है 110, उससे ये ज़्यादा है। यानी कि इनकी बॉन्ड लेंथ डबल और ट्रिपल बॉन्ड के बीच में लाई करती है। इसका मतलब कि इसके Resonance, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर जो हैं वो मॉलिक्यूल की बॉन्ड लेंथ, कार्बन ऑक्सीजन की बॉन्ड लेंथ को एक्सप्लेन करने की ट्राई कर रहे हैं। ऐसे ही स्ट्रक्चर नंबर फाइव है, सिक्स है। अच्छा, सिक्स स्ट्रक्चर मैं डेफिनेटली जरूर डिस्कस करना चाहूँगा। ये हाइड्राजोइक एसिड है।
बच्चे इसको अमोनिया समझ के बैठ जाते हैं। ये एच एन थ्री है, hydrazoic acid, H N three, hydrazoic acid, H N three, H N N N. ठीक है, तो इनके ऑक्टेट सबके कंप्लीट हैं, क्योंकि ये टोटलिटी में क्या है, न्यूट्रल है, तो इसलिए अगर एक नाइट्रोजन पे पॉजिटिव तो एक पे क्या है, नेगेटिव चार्ज है। Now the question rises कि इस नाइट्रोजन पे पॉजिटिव चार्ज क्यों है। Nitrogen actually one S two, two S two, two P three होता है, तो ये नॉर्मली अपने तीन इलेक्ट्रॉन शेयर करता है बॉन्ड बनाने के लिए, कोवलेंट। अगर चौथा इलेक्ट्रॉन इसने यूज करना हो तो ये यूज करना पड़ेगा। जब भी नाइट्रोजन अपना चौथा इलेक्ट्रॉन यूज करता है, नाइट्रोजन के ऊपर क्या आ जाता है, पॉजिटिव चार्ज। चौथा कैसे यूज किया, दो इलेक्ट्रॉन ये हो गए इस नाइट्रोजन के साथ शेयर करने के लिए, दो इलेक्ट्रॉन ये हो गए इस नाइट्रोजन के साथ शेयर करने के लिए, यानी कि इस नाइट्रोजन ने चार इलेक्ट्रॉन यूज किए हैं, इसलिए इसके ऊपर क्या है, पॉजिटिव चार्ज है। अब यहां पे भी देख लीजिए, ये नाइट्रोजन चार बॉन्ड बना रहा है, वन टू थ्री फोर। जब भी नाइट्रोजन चार बॉन्ड बनाए उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आना चाहिए। ठीक है, ओके। और ये जो स्ट्रक्चर है थर्ड, ये रिजेक्ट कर देना है, ये लीस्ट स्टेबल है क्योंकि दो एडजेसेंट एटम पे सिमिलर पॉजिटिव चार्जेस हैं। जब दो हमने रूल्स पढ़े थे, rules for writing resonating structure, जब दो एडजेसेंट एटम पे आइडेंटिकल चार्जेस आ जाएं तो वो स्ट्रक्चर जो है लीस्ट स्टेबल होता है, उसको आप रिजेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, क्लियर है? ये थे आपके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स के एग्जाम्पल्स। अब हमारे पास है एग्जाम्पल एक बेंजीन की। बेंजीन में दिखाया गया है कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन, फिर सिंगल, फिर डबल, फिर सिंगल, फिर डबल, फिर सिंगल। अगले रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में जो है डबल बॉन्ड और सिंगल बॉन्ड ने अपनी पोजीशन को चेंज नहीं किया, हमने अलग जगह पे दिखा दिया कि शायद ये मॉलिक्यूल की बॉन्ड लेंथ को एक्सप्लेन कर दे। ये कैकुले नाम के साइंटिस्ट ने दिए थे, इनको कैकुले स्ट्रक्चर कहते हैं। स्ट्रक्चर थ्री फोर फाइव जो है डेवर स्ट्रक्चर्स हैं, इसमें एक बड़ा बॉन्ड दिखाया गया, यहाँ पे भी डबल बॉन्ड दिखाए गए हैं, लेकिन एक बॉन्ड बड़ा दिखाया गया है, ऐसे यहाँ पे भी और यहाँ पे भी। मतलब एक एक आप कह सकते हैं कि तीनों बॉन्ड वर्टिकल दिखाए गए हैं, यहाँ पे डायगोनल दिखाए गए हैं, ठीक है, लेकिन तीनों में डाइवर्स स्ट्रक्चर्स में एक बड़ा बॉन्ड है, दो छोटे बॉन्ड है, जो कि किसी भी तरह से जस्टिफाई नहीं होते। अब केकुले स्ट्रक्चर जो है ये बेंजीन के बॉन्ड लेंथ को तो नहीं जस्टिफाई करते। बेंजीन के कार्बन कार्बन में सारी जो बॉन्ड लेंथ है 139 पिकोमीटर है। तो अगर कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन लें तो एल्कीन में क्या पड़ा था, इथीन में क्या पड़ा था, कितनी बॉन्ड लेंथ होती है 134, और कार्बन सिंगल बॉन्ड सिंगल लें तो कितनी होती है 154। तो ना तो ये 134 आ रहा है ना 154 आ रहा है, बल्कि बॉन्ड लेंथ कितनी आ रही है 139, यानी कि यहाँ पे डबल बॉन्ड टच करता है और यहाँ पे भी डबल बॉन्ड का करेक्टर होता है, लेकिन यहाँ पे हमने अभी सिंगल शो किया हुआ है। तो एक्चुअल स्ट्रक्चर कहीं बीच में लाई करता है, और एक्चुअल स्ट्रक्चर जब हम बेंजीन के चैप्टर में पढ़ेंगे तो उसमें बताएंगे कि ये डबल बॉन्ड और सिंगल बॉन्ड जो ऑल्टरनेट हैं, ये अपनी जो है इलेक्ट्रॉन क्लाउड इनका जो है हर कार्बन को टच करता है। छः कार्बन है इसमें, हर कार्बन को टच करता है और एक रिंग लाइक स्ट्रक्चर जो है बना देता है, जो एक्सप्लेन करता है कि बेंजीन के अंदर कार्बन कार्बन बॉन्ड लेंथ जो है 139 पिकोमीटर है। ठीक है बेटा, क्लियर है? तो कुछ मिसकंसेप्शंस हैं Resonance के बारे में, इनको हमें क्लैरिफाई करना है, हमें इन चीज़ों को ध्यान में रखना है अबाउट the Resonance. तो मिसकंसेप्शंस को क्लैरिफाई करते हैं क्योंकि बहुत सारी मिसकंसेप्शंस हैं इसके बारे में। पहली चीज़ मैं जो क्लैरिफाई करना चाहूँगा कि कैनोनिकल फॉर्म की कोई रियल एग्जिस्टेंस नहीं होती, ये इमेजिनरी और हाइपोथेटिकल स्ट्रक्चर होते हैं, मैं आपको पहले बता चुका हूँ। और ये भी नहीं है कि ये मॉलिक्यूल जो है वो सर्टन फ्रैक्शन ऑफ टाइम के लिए एक कैनोनिकल फॉर्म में, फिर दूसरी कैनोनिकल फॉर्म में सर्टन फ्रैक्शन ऑफ टाइम के लिए एग्जिस्ट करते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। और कई लोग सोचते हैं कि जो एक्चुअल स्ट्रक्चर है वो कैनोनिकल फॉर्म का मिक्सचर है, जैसे कैनोनिकल फॉर्म को मिक्सर ग्राइंडर में डाल दो तो नया मॉलिक्यूल, तो जो मॉलिक्यूल एग्जैक्ट है उसका नया स्ट्रक्चर जो है वो मिल जाएगा। जब मॉलिक्यूल को हम सिंगल लुईस स्ट्रक्चर से नहीं एक्सप्लेन कर पाते तभी तो हम रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर जो है वो ड्रॉ करते हैं, ठीक है। तो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर सिर्फ और सिर्फ उन्हीं मॉलिक्यूल्स के लिए है जब एक सिंगल लुईस स्ट्रक्चर मॉलिक्यूल के पूरे स्ट्रक्चर को एक्सप्लेन या एग्जैक्ट स्ट्रक्चर को एक्सप्लेन नहीं कर पाता। तो फिर हम कैसे ये श्योरिटी के साथ कह सकते हैं कि जो Resonance हाइब्रिड स्ट्रक्चर है वो एग्जिस्ट करता है या होता है या नहीं होता? यस, डेफिनेटली होता है, क्योंकि हमारे पास जो है बड़ी क्लासेस में जब आप जाओगे तो वो आपको स्पेक्ट्रो पढ़ाएँगे, तो उसमें बताएँगे कि वाकई कार्बन डाइऑक्साइड का स्ट्रक्चर है जो, उसमें कार्बन और ऑक्सीजन की जो बॉन्ड लेंथ है वो कितनी निकलती है, क्यों निकलती है और कैसे निकलती है, ऐसे ही बाकी चीज, ठीक है। तो फीचर्स क्या हैं Resonance हाइब्रिड के? Resonance हाइब्रिड जो है कैनोनिकल स्ट्रक्चर से ज़्यादा स्टेबल होता है, कैनोनिकल स्ट्रक्चर इमेजिनरी होते हैं। Resonance एनर्जी, Resonance एनर्जी के बारे में मैं इतना बताऊंगा कि एक मॉलिक्यूल जो कि Resonance शो करता है उसकी हीट ऑफ फॉर्मेशन जो है वो ग्रेटर होती है than calculated heat of formation of any of canonical form. The difference is represented by delta E and is called as resonance energy. या मैं आपको ऐसे बताता हूं, कैनोनिकल स्ट्रक्चर जो सबसे ज्यादा स्टेबल है और Resonance हाइब्रिड, इन दोनों की एनर्जी के बीच में जो डिफरेंस होता है उसे Resonance एनर्जी कहा जाता है, ठीक है। मोस्ट स्टेबल कैनोनिकल स्ट्रक्चर और Resonance हाइब्रिड की एनर्जी के बीच में जो डिफरेंस है that is called resonance energy. अब क्या हम बॉन्ड ऑर्डर ऐसे मॉलिक्यूल का निकाल सकते हैं जैसे बेंजीन है, जैसे कार्बोनेट आयन है? यस, निकाल सकते हैं। बेंजीन का बॉन्ड ऑर्डर निकालना हो तो जो मॉलिक्यूल Resonance शो करते हैं उनका बॉन्ड ऑर्डर निकालने का तरीका है bond order is equal to total number of bond between two atom in all structure divided by total number of resonating structure. मैं इसे ऐसे एक्सप्लेन करता हूँ। ये बेंजीन के दो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हैं, इसका बॉन्ड ऑर्डर निकालना है तो पहले आप इसको कंसीडर कर लीजिए। पहले रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में वन टू, तो यहाँ पे क्या है, डबल बॉन्ड, यहाँ पे लिख दिया डबल बॉन्ड। फिर वन टू के बीच में दोबारा से देख लेना क्या है, single bond, single bond. Double bond को टू लिख दिया, सिंगल बॉन्ड को वन लिख दिया, डिवाइडेड बाय रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर। तो इसके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर जो है वो कितने हैं, वन और वन टू, टू से डिवाइड कर दिया, three upon two is equal to one point five. तो इसका मतलब बेंजीन का बॉन्ड ऑर्डर क्या आ गया, वन डेसिमल फाइव आ गया। दूसरा जिसका हम एग्जाम्पल ले रहे हैं वो है कार्बोनेट आयन। ये कार्बोनेट आयन के तीन रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हैं, तो डेफिनेटली बॉन्ड ऑर्डर निकालते वक्त नीचे total number of resonating structure लेना होता है, तो हमने यहाँ पे थ्री ले लिया क्योंकि ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर कितने हैं, थ्री है। ठीक है, तो आप कोई भी दो एटम्स को पकड़िए सारे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स में, या इसको पकड़ लिया, यहाँ पे क्या है, डबल बॉन्ड, फिर यहाँ पे उसी जगह पे देखना है सिंगल बॉन्ड, यहाँ पे फिर से क्या है, सिंगल बॉन्ड, डबल बॉन्ड मतलब टू, फिर यहाँ पे सिंगल बॉन्ड मतलब वन, यहाँ पे फिर सिंगल बॉन्ड मतलब one, upon three, upon three, क्योंकि रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर जो है इसको डिवाइड करना है total number of resonating structure. Resonating structure हमारे पास थ्री है, थ्री से डिवाइड कर दिया, फोर को थ्री से डिवाइड किया तो क्या आ गया, वन डेसिमल थ्री थ्री। ठीक है, तो इस तरह से हम बॉन्ड ऑर्डर जो है ऐसे मॉलिक्यूल्स या आयन का भी कैलकुलेट कर सकते हैं जो रेजोनेंस का फिनोमिना शो करते हैं। क्लियर है बेटा? तो इसके साथ ही हमारा जो है ये रेजोनेंस का टॉपिक जो है वो ख़त्म होता है। अब हमारे पास Chemical Bonding में सिर्फ एक ही टॉपिक बचा है जिसका नाम है hydrogen bonding. That will be starting from tomorrow. That will take two three lectures to finish. With that your chapter will be finished, right? उसके बाद फिर हमने हाइब्रिडाइजेशन तक ऑब्जेक्टिव किए हुए हैं एमसीक्यूज, उसके बाद दो तीन दिन आपके एमसीक्यूज चलते जाएँगे, फिर उसके बाद हम आगे चलेंगे नेक्स्ट चैप्टर पे। That we call it a day. Thank you very much. Thanks. Love you all. Have a great day.